Astro Raghav चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने चैनल के माध्यम से बता रहे हैं कि kachue ki anguthi कौन सी ऐसी राशि वाले हैं जो नहीं पहन सकते हैं। आपने देखा होगा कि यूट्यूब में या टेलीविज़न में सब लोग थोड़ी सी मशहूरी देख लेते हैं, प्रचार देख लेते हैं कि क्या कुछ कैसा करना है, तो उसके बारे में सबका रुझान बढ़ जाता है, सब उधर की तरफ ही चल पड़ते हैं। हम देखते हैं अपने आसपास की काफ़ी लोगों ने चांदी की जो अंगूठी होती है कछुए वाली, वो हर कोई पहने घूम रहा है और साल से पहने घूम रहा है, दो साल से पहने घूम रहा है, पर फ़ायदा किसी को नहीं हो रहा है। अब फ़ायदा क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि अधूरी जानकारी जो होती है वो किसी काम की नहीं होती। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम सारी जानकारी आपको देंगे। kachue ki anguthi पहनने से क्या होता है, कौन सी उंगली में पहननी है, सौभाग्य के लिए आप क्या उसे सोने की अंगूठी में पहन सकते हैं, और कछुआ कितना खतरनाक होता है, ये सब जानकारी हम आपको अपने चैनल के माध्यम से देंगे। हम बार-बार बताते हैं, जो लोग हमसे जुड़ते हैं उनको पता है, उनको जानकारी हासिल हुई है क्या करना है उसके बारे में। अब हम आज आपको यही बात बता रहे हैं कि चांदी की अंगूठी जो कछुए वाली होती है, किन राशियों को नहीं पहनना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार जैसे जिसकी कर्क राशि है, वृश्चिक राशि है, मीन राशि है, इन लोगों को कछुए के आकार की अंगूठी नहीं पहनना चाहिए। ऐसा करना इन राशि वालों के लिए शुभ फलदायी नहीं होता है। सबसे पहले आपको अपनी राशि के बारे में जानना है कि हमारी राशि कौन है, कौन सी राशि हमारी है, तो उस बारे में आप जानकारी प्राप्त करें, या ज़्यादातर लोगों को अपने राशि के बारे में पता है। अब आपको ये भी जानकारी होनी चाहिए कि आपका जो कहने वाला नाम है, जिसे किसी का दिनेश है, सुरेश है, रमेश है, ये नाम क्या राशि वाला है? राशि वाला नाम नहीं है तो राशि वाला नाम कौन सा है? राशि वाले नाम से पहनना है कि कहने वाले नाम से पहनना है? ये सब जानकारी होना चाहिए उसके कि ऐसा नहीं होता कि आपने जो है अंगूठी उठाई और उठा करके सोनार से ला करके पहन लिया, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा।
अब हमारे को किसी प्रकार का जो है तकलीफ़ है, हम गए मेडिकल स्टोर में और वहाँ से कोई भी दवाई उठाई और खा ली, उसका फ़ायदा हमारे को नहीं होगा। हमारे को अगर अपना सेहत सुधारना है तो हमारे को डॉक्टर के पास जाना चाहिए और वहाँ जा कर के उनसे सलाह लें, जो दवाई लिखते हैं अगर हम उसका प्रयोग करेंगे वो जो है हमारे को फलित होगी, वो हमारे रोग को दूर करेगी। तो इसलिए जो है आपको पूरी जानकारी लेनी चाहिए। kachua ki anguthi पहनने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। अगर हम कछुआ वाली अंगूठी धारण करते हैं, इससे हमारा व्यवहार संतुलित होता है, शांत रहता है। ज्योतिष के अनुसार कछुआ जो होता है ये जल में रहने वाला प्राणी है। जैसे मछली जल में रहती है, उसी प्रकार से कछुआ भी जल में रहता है और इसका संबंध माता लक्ष्मी से माना जाता है। इसीलिए आ, आप लोगों को पता है, सब लोग जा कर के उठा करके और इसको पहन लेते हैं। माता लक्ष्मी की उत्पत्ति जल से हुई है और जल ही का गुण जो होता है ये शीतल होता है, ठंडा होता है। अग्नि का गुण जो है कभी भी शीतल नहीं होता है। तो इस प्रकार से जिसको धारण करने की उग्रता कम रहती है, जिसका शांत सौम्य व्यवहार बनाने में इससे मददगार मिलती है। अब आपको जानकारी होना चाहिए किस उंगली में पहनना है। अंगूठी हमेशा दाहिने हाथ की मध्यमा उंगली में पहनना है या तर्जनी में पहनना चाहिए। मध्यमा उंगली जो होती है, बीच वाली उंगली, उसे शनि की उंगली कहते हैं, उसमें पहनना चाहिए या उसके साथ वाली जो है <clears throat> उंगली उसमें पहनना है। अंगूठी पहनने के कौन सा दिन सबसे अच्छा होता है, ये भी जानकारी हमारे को होनी चाहिए। अंगूठी जो है पहनने के लिए सबसे अच्छा दिन शुक्रवार है और शुक्रवार का होरा हो तो और अच्छी बात है। शुक्रवार का होरा कैसे पता लगेगा? सभी को होरा नहीं पता लग सकता है। खाली वीडियो देख लिया, पहन लिया शुक्रवार वाले दिन। शुक्रवार वाले दिन शुक्रवार की होरा कितने बजे होगी वो पंडित जी से संपर्क करना पड़ेगा, आपको पूछना पड़ेगा। या जिस दिन पहनना है उससे एक दो दिन पहले या हमारे से कमेंट्स करके आप पूछ सकते हैं कि शुक्र का होरा कब होगा, कितने बजे होगा। जब उस होरा में हम अंगूठी को पहनेंगे तब जो है यह हमारे को फलीभूत होगा, क्योंकि यही जो है माता लक्ष्मी से जुड़ा हुआ है। कछुआ सौभाग्य देने वाला है, पर सौभाग्य लेने वाला भी तो होना चाहिए, तभी सौभाग्य देगा। हम किसी को कुछ देने जाएं वो ले ही ना रहा हो तो हम क्या करेंगे। सौभाग्य के लिए आप इसे सोने की अंगूठी में पहन सकते हैं। सोने की अंगूठी के किस उंगली में पहना जाता है? बाएं हाथ की अनामिका सीधे हृदय से जुड़ी होती है, इसीलिए आपने देखा होगा कि जो सगाई की अंगूठी होती है अक्सर यह जो है अनामिका उंगली में ही पहनाई जाती है। ये उंगली इसी उंगली में क्यों पहनाया जाता है? ये प्यार, शांति, आशीर्वाद का प्रतिनिधित्व करती है। आपने देखा होगा हम तिलक भी इसी उंगली से लगाते हैं। व्यक्ति को सोना, चांदी, हीरा, जेड, मोनस्टोन, माणिक ये सब पहनना चाहिए। ये सारे नग जो हैं लाभकारी होते हैं, पर कौन से नग हमारे लिए लाभकारी होंगे उस बात को हमारे को पता होना चाहिए। कछुआ कितना खतरनाक होता है, बहुत खतरनाक होता है ये। आमतौर पर कछुओं को इतना खतरनाक जानवर जो है कई लोग नहीं मानते, जो इंसान को नुकसान पहुंचाने लायक हो। वैसे खतरनाक तो जल्दी बनता नहीं है, क्योंकि जब इसको थोड़ा सा डर भय होता है तो इसके जो कवच होता है ये उसके अंदर छुप जाता है, पर कभी-कभी ये काट लेता है। जब बहुत इसको गुस्सा आ जाए तो ये काट लेता है, और ये जो है जब काट लेगा तब ये खतरनाक बन जाता है। kachua ki anguthi kaise pahne, आज हम इसी बारे में सारी जानकारी आपको दे रहे हैं। पूरा वीडियो देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर किसी प्रकार की ये नहीं कि kachua ki anguthi के बारे में जानना है तभी हमारे चैनल को आप सब सब्सक्राइब करें या लाइक करें, ये सब नहीं करने से कुछ होता। आप जो है हमारे चैनल के माध्यम से अगर आप जुड़ेंगे, आपको राशिफल, आपको अपनी कुंडली के बारे में जानकारी बिल्कुल फ्री में होगी जी। लेकिन आपको क्या है कि अपना जन्म तारीख और महीना सन लिखना है, जन्म समय लिखना है और ज़िला का नाम लिखना है, मतलब डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख करके हमारे पास उसको भेजना है, तभी हम सारी जानकारी आपको देंगे। तो ये सब जो है आप जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम बताएंगे जब आप अंगूठी पहनना होगा बताएंगे, और इसके लिए कौन सा मंत्र होता है वो सब भी हम आपको बताएंगे। और क्या जो है सोना पहनने से किस्मत चमक जाती है। सोना हर किसी को सूट करता है, इस बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए मैं बता देता हूँ। कुछ राशियों के लिए सोना पहनना बहुत ही शुभ होता है और कुछ राशियों के लिए अशुभ होता है, दुर्भाग्य की प्राप्ति लाता है। तो ये सारी जानकारी आपको चाहिए। सोने की अंगूठी पहनने से आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ज्योतिष शास्त्र में इसका विस्तार से वर्णन किया गया है। बहुत लंबा चौड़ा सारा चीज़ें बताई गई हैं। इसको अगर हम सवेरे से बताने लग जाएंगे शाम हो जाएगी, पर आपको जो है सारी जानकारी नहीं मिल पाएगी, क्योंकि ये थोड़े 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 जो हम बताते हैं इसे आप जो है समझते जाइए। पैरों में सोना क्यों नहीं पहनते? आपने देखा होगा कि जो सोना होता है ऊपर ही पहनते हैं, पैरों में सोना नहीं पहनते। इसके पीछे वैज्ञानिक कारण होता है। मानव की शरीर की बनावट कुछ ऐसी होती है कि उनके ऊपरी शरीर भाग को ठंडक और निचले हिस्सों को गर्माहट की ज़रूरत होती है। तो सोना के बने हुए जेवरात शरीर में गर्मी बढ़ाते हैं, इसीलिए उनको पैरों में पहनने से शरीर को नुकसान दे जाता है, इसलिए जो है सोना नहीं पहनते। अगर आपने सवेरे सवेरे कछुआ देख लिया तो क्या है, सुबह सुबह जो है जलीय जी, जलीय जीव, इनको जल का जीव कहते हैं, जैसे मछली हुई, कछुआ हुआ, इनका दर्शन भी बहुत ही शुभ सूचक माना जाता है। अगर आप कहीं जा रहे हैं मछली का दर्शन कर लें तो मछली बहुत ही शुभ देती है, सौभाग्य देती है। वास्तु विज्ञान में इसका अपना ही विशेष महत्व होता है और कहा जाता है जिन घरों में मछली और कछुआ पाला जाता है या रखा जाता है उनके घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बना रहता है। और हमने भी अपने Astro Raghav चैनल के माध्यम से एक वीडियो बना करके यूट्यूब पर हमारा मौजूद है चांदी की मछली, आप उसे देखेंगे तो आपको सारी जानकारी मिलेगी कि किस प्रकार से मछली जो है हमारे लिए शुभ हो जाती है। हाथ में जो है कड़ा पहनने से क्या होता है, चांदी की कड़ा पहनने से क्या होता है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अगर कोई चांदी का कड़ा धारण कर लेता है, माँ लक्ष्मी उस पर प्रसन्न हो जाती है। उनकी कृपा से जातक की लाइफ में विशेष तरह की जो है कमी किसी प्रकार की नहीं होती। चांदी का कड़ा पहनने से चंद्रमा और शुक्र मजबूत होते हैं। अगर किसी का चंद्रमा मजबूत होता है, उसके सोचने की शक्ति बलवान होती है और वो जो है हर कार्य धड़ल्ले से कर सकता है। शुक्र जब बलवान होता है तो उसका जो है संतान योग बनता है और उसका सौंदर्य चमकता है। तो इस प्रकार से ये सब चीज़ें हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिलेगा, जो हर जानकारी हम आपको देंगे। आप हमारे चैनल के माध्यम से जानकारी हासिल कीजिए, कमेंट्स कीजिए और पूछिए किसी बात की अगर आपको दुविधा हो, किसी बात की शंका हो तो हम आपको, हमारा नंबर भी इसी चैनल पर मौजूद है, आप वहां से भी जानकारी हासिल कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।